अन्पार्लेमेंटरी लेंग्वेज में उन्हें टिपणियां की ऐसी पावंदी लोगसभा को इनके उपर लगानी चाहिए लोगसभा में अक्सर नेताओं को एक दूसरे परारोप लगाते और उनकी आलोचना करते देखा गया है लेकिन 22 सितंबर को सदन की कारवाई के दौरान कुछ ऐसा हुआ जिसने ना सिर्फ संसद की गरिमा को तार-तार करने का काम किया बलके खुद संसद के पद का भी समान नहीं रखा बीजेपी के संसद रमेश बिधूडी ने बहुजन समाच पार्टी के संसद को और दानिश अली को लेकर कई ऐसे आपत्ती जनक शब्द बोले जिनहें एक सब भी समाच बरदाश्त नहीं करेगा फिलहाल अब इसे लेकर राजनिती गर्मा गई है और विपक्षी निताओ की लगातार प्रतिक्रियाएं आ रही है जो रमेश बिधूडी के रवईये पर सवाल खड़े करते नजर आ रहे हैं इसी करम में समाच वादी पार्टी के राश्ट्री महसचिव स्वामी प्रसाद मौरे ने भी सांसद रमेश बिधूडी के साथ ही बीजेपी को भी निशाने पर लिया कुमर दानिश अली को लेकर कहे गए रमेश बिधूरी के अपमान जरक बोल पर स्वामी प्रसाद मौरे भड़क गए और उन्होंने इसे लेकर सीधे सीधे बीजेपी को निशाने पर लिया स्वामी प्रसाद मौरे ने अपने ओफिशल एक्स एकाउंट से एक पोस्ट करते हुए सदन की कारवाही का वीडियो शेर किया जिसमें बीजेपी के एमपी रमेश बिधूरी बस्पक सांसद कुमर दानिश अली को अपशब्द कहते हुए नजरा रहे हैं इसके साथ ही स्वामी प्रसाद मौरे ने पोस्ट करते हुए लिखा ये देखो बीजेपी सांसद का असली चहरा और संसकार ये सांसद है या गवार इसके अलवा कई विपक्षी निताओं ने बीजेपी एमपी रमेश बिधूरी के विवहार की आलोचना की है सब्बा प्रमुक अखलेश यादव ने कहा है कि ये एक आपराधिक घटा से कम नहीं है साथ ही उन्होंने मांग भी की है कि ऐसे लोग जिनकी जुमान इतनी खराब है उन पर पूरी उम्र के लिए पाबंदी लगे ताकि वो चुनाव नहीं लड़ सके पूरी उम्र के लिए पाबंदी लग जाईगे के चुनाव नहीं है वही बीजेपी ने भी रमेश बिधूरी को लेकर कड़ा रुख अपना लिया है सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार बस पास सांसद दानिश अली के खिलाफ अब शब्दों का इस्तमाल करने को लेकर पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष जेपी नड़ा के निर्देश पर सांसद रमेश बिधूरी को कारण बताओ नोटिस जारी कर जवाब मागा गया है जानकारी के जाई जानकारी का जब फिले की खिले की बताओरी कि झाली के ओिले के और शुट्री कि लिए जानकारी का गया है